आंवला को आपने कई तरीके से स्टोर किया होगा, उसका मुरब्बा बनाकर, पाउडर बनाकर, अचार बनाकर। आज हम एकदम नई recipe आपके साथ शेयर करने वाले हैं और ये बहुत टेस्टी होगी। Welcome back to my kitchen, मैं हूँ रामेश्वरी। तो यहाँ पर मैंने AMLA KA ACHAR बनाया है बिना तेल मसाले के। मैंने 250 ग्राम आंवला ली है। अचार बनाने के पहले ध्यान रखिए कि आंवला एकदम साफ़ होना चाहिए, तो इसे अच्छे से साफ़ कर लीजिए, कोई दाग वाले आंवला ना लीजिए। तो आंवला को हमें पकाना है, तो यहाँ मैं इसे एक बर्तन में ट्रांसफ़र कर रही हूँ और अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी। तो पानी हमें इसमें इतना डालना है जितने कि में आंवला पूरी तरीके से डूब जाए। अब आप सोचेंगे आंवला पकने में इतना पानी नहीं लगता है तो बाकी का पानी बेकार जाएगा, लेकिन वो बेकार नहीं जाएगा। अब हम इसमें नमक डाल रहे हैं, तो यहाँ पर मैंने एक चम्मच नमक ऐड किया है। तीन से चार मिनट इसे ढककर पका लेना है जब तक आंवला अच्छे से पक ना जाए। तब आप देख सकते हैं आंवला ऊपर से चिटक गया है। बिल्कुल इसी स्टेज पर गैस को ऑफ कर देना है। वीडियो को कहीं भी स्किप मत कीजिए, नहीं तो इम्पॉर्टेंट ट्रिक्स आपसे मिस हो जाएगी और AMLA KA ACHAR आपका ख़राब हो जाएगा। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं आंवला बहुत अच्छे से पक चुका है, जिससे इसकी गुठली आराम से निकल जाएगी। बस इसी स्टेज तक आपको इसे पकाना है। अब यहाँ पर मैंने चार से पाँच हरी मिर्च को बीच से कट करके ले लिया है और इसे इसी गर्म पानी में ही हम डाल देंगे ताकि ये थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए। अब इसे हमें पूरी तरीके से रूम टेम्परेचर में ठंडा होने के बाद एक एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके रख लेना है। आंवला खट्टा पहले से था, हमने थोड़ा नमक और मिर्च ऐड कर दिया तो ये चटपटा भी हो गया। इसे धूप लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है, बस एयर टाइट कंटेनर में इसे भर के रखिए। आंवला पौष्टिक तो बहुत होता है, लेकिन इसका टेस्ट थोड़ा कसैला होता है, तो इसे दूर करने के लिए हम यहाँ पर एक नींबू का रस इसमें ऐड करेंगे, जिससे इसका टेस्ट भी बढ़ जाएगा और ये ख़राब भी नहीं होगा। ध्यान देने की बात यह है कि आंवला का पानी आंवला के ऊपर तक होना चाहिए। अगर आंवला बाहर रहेगा पानी से तो ख़राब हो जाएगा अचार। नींबू की जगह आप इसमें विनेगर भी ऐड कर सकते हैं, जिससे कि इसका टेस्ट भी बन जाएगा और ये साल भर ख़राब भी नहीं होगा। सिर्फ ध्यान दीजिए कि जब भी आप इसे निकालें तो सूखी चम्मच से निकालें, आंवला पानी में पूरी तरीके से डूबा हो। आंवले का हमने बिना तेल मसाले का टेस्टी अचार तो बना लिया। आंवले को स्टोर करने के और भी तरीके हैं, हमने इसकी भी recipe शेयर की है, जैसे आंवले की सुपारी कैसे बनाते हैं, गटागट कैसे बनाते हैं, आप उन्हें भी देखिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिए। Thanks for watching.